नमस्कार, SPN9NEWS में आपका स्वागत है। मैं नाज़मीन खान। महाराष्ट्र में सियासी उठापटक फिर से जारी है। यहाँ पर Eknath Shinde और उद्धव ठाकरे के गुट में कहीं ना कहीं फिर से बगावत छिड़ती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि Eknath Shinde जिस उम्मीद से भारतीय जनता पार्टी में आए थे, वो उम्मीद अब उनके ही विधायक तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। Eknath Shinde को उनके ही विधायक झटका देते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके बाद यहाँ पर सीधा फायदा उद्धव ठाकरे को होता हुआ नजर आएगा, जो कि पहले से यहाँ पर चर्चाएं काफी तेज हो चुकी है। महाराष्ट्र की बात की जाए तो महाराष्ट्र में सिर्फ Eknath Shinde और उद्धव ठाकरे को लेकर सियासी हलचलें जो तेज हुई हैं, इसमें कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी अपना फायदा साधने में लगी हुई है। लेकिन इसी बीच आप ये देखेंगे कि महाराष्ट्र में Eknath Shinde के 22 विधायक अब यहाँ पर बगावती सुर अपनाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने जिन विधायकों को यहाँ पर शामिल किया, उद्धव ठाकरे के जो विधायक थे जो Eknath Shinde के जरिए भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, उनका वहाँ सीधे तौर पर अपमान किया गया, उनको वहाँ तवज्जो नहीं दी गई, उन्हें यहाँ पर कोई पद नहीं दिया गया, जिसके बाद ये तमाम विधायकों की नाराजगी साफ तौर पर दिखाई दे रही है और ये नाराजगी अब उद्धव ठाकरे की ओर बढ़ती जा रही है। ये विधायक अब उद्धव ठाकरे के पास जाना चाहते हैं और यहाँ पर फिर से कुर्सी का खेल खेला जाएगा। आपको बता दें कि Eknath Shinde मुख्यमंत्री हैं महाराष्ट्र के, शिवसेना की कमान उनके पास है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने Eknath Shinde का इस्तेमाल किया, जो अब यहाँ पर तमाम विधायक भाग चुके हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि Eknath Shinde के 22 विधायक और 9 सांसद अब यहाँ पर कदम उठाने वाले हैं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर उन्हें नहीं रखा, तो ऐसे में वो अब उद्धव ठाकरे के साथ मिलकर यहाँ पर फैसला करते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी में जो विधायक शामिल हुए थे Eknath Shinde के, जो उद्धव गुट के थे, वो गजानन यहाँ पर अपनी नाराजगी साफ तौर पर जाहिर कर रहे हैं। यहाँ पर बदसलूकी उनके साथ की गई है, यहाँ पर उन्हें कोई पद नहीं दिया गया है, यहाँ पर उन्हें अपमान किया जा रहा है। सरासर आरोप गजानन ने यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी पर लगाए हैं, जिसके बाद उनके समर्थन में उतरते हुए तमाम 22 विधायकों ने फैसला किया है कि अब वो उद्धव ठाकरे के साथ मिल जाएंगी। तो अगर ऐसे में मिलते हैं तो यहाँ बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। उद्धव ठाकरे फिर से मुख्यमंत्री के रूप में देखे जाएंगे। अब इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।